हलो दोस्तों मैं हुँ एजाज हैमद और आप देख रहे हैं तलिट मिरर तलिट मिरर की इस तीसरे एपीसोड पोलिशी की बात मिद एजाज में आपका मोस्ट वेलकम है आपका खेल मकदाम है फ्रेंड्स आज के इस खास एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं और एनाल्सिस करने जा रहे हैं अमित मानविय के उस दाओं के बारे में जिसने चिनमे से उन्होंने अपने ट्विटर एकाउंट से एक वीडियो शेयर किया और यह दावा किया है कि शाहिन बाग में जो प्रोटेश्ट हो रहा है एनार्सी, सी ए और एनपी आर के खिलाफ वह कॉंग्रेश के द्वारा स्पॉंसर्ड है मतलब कॉंग्रेश, पार्टी उन तमाम लोगों को प्रती एक दिन पैसा दे रही है पांच सु रुपे जो लोग इस प्रोटेश्ट में सामील हो रहे हैं जिसका मुख्य मकसद है देश में अराजात्ता फिलाना और देश को साइड कर लेंगे और यह कॉंक्लूजन निकाल लेंगे कि अमित मालविया के इस दावे में कितनी सत्यता है कितनी क्रेडिबिलिटी है और कितनी विश्वस्नियता छिपी हुई है अमित मालविया भारती जनता पाटी के आईटी सेल का हेड है और इनके अलावा उन गिरोह का भी हेड है जो सोसल मीडिया पे चाहे वो फेस्बूक हो ट्विटर हो या इंस्टागराम हो या तो अन सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म हो वहां पे मौजूद रहते हैं और को रेप करने की धंकी देते हैं और जो भी कोई लोग प्राइम निश्टर को क्रिटिसाइज करते हैं या उनकी किसी भी पॉलिशी को क्रिटिसाइज करते हैं तो ट्रॉलर्स उसको ट्रॉल करना शुरू कर देते हैं इस गिरोह का अमित मालविया है आए कुछ और एक्जाम जिसमें से उन्होंने यह दावा किया था कि अलीगल मुस्लिम यूर्शिटी के कैमपस में वहां के स्टुडेंट्स ने देश के खिलाफ नारे लगाए देश के टुकले टुकले होने के नारे लगाए और हिंदू से आजानी चाहिए इस तरह के डेरोगेटरी नारे वहां पे किया और उसके बाद अल्ट्वीज ने यह पाया अपने फीट्स में कि यह जो विडियो आन्मीत मालिवय के त्वारा शेयर किया गया था यह एक डॉक्टर्ड विडियो था यह एक डॉक्त इशाओ सधे सावरकर सबनाना चाहिए उसके बाद फिर अमित मालिवय को शर्मिन जिन्दा होना पड़ा और फिर उन्होंने इस मेंटर पे फिर मौन साध ली आए फिर दूसरे एक्जामपल लेते हैं इसी तरह 20 अप्रील 2019 को अमित महालविया ने एक एडिटेड वीडियो शेयर किया डॉक्टर वीडियो शेयर किया और उनमें ने उनमें से और उस वीडियो पे अपना राइनितिक करना चाहते हैं उसके बाद जब आल्ट न्यूज ने फिर फेक्ट फैंडिंग की तो पता चला कि अमित महालविया ने इसे डॉक्टर किया और शेयर किया सिर्फ लोगों को गुमरह करने के लिए इसके बाद फिर अमित महालविया को शर्मिन्दा हो जिसमें से उन्होंने इस वीडियो के माध्यम से फिर दावा किया था कि रविश कुमार जो एंडी टीवी के एंकर हैं वो किसी राइनितिक पार्टी से एफिलेटेड हैं और इस बात का उन्होंने खुद एक्सिप्ट किया है और यह रहा वीडियो उसके बाद आल्ट न्य यह था कि यह वीडियो 14 मिनट का था उसको प्लिप में एडिट करके 10 सगेंड का बनाया सिर्फ लोगों को गुम्रा करने के लिए फिर अमित मालिया को शर्मिन्दा होना पड़ा और यह शर्मिन्दा होने का स्रीज अमित मालिया का चलता रहा एक और एक्जामपल सरदिसाई को ISI का PR होना चाहिए मतलब उन्होंने डायेक्टली यह कहा कि राधिप सरदिसाई एक आतंगवादी है और इस तरह से कहना बिल्कुल भी वाकई में कंडेमेबल है कि किसी भी एक प्रॉमिनेंट जनलिस्ट को आप आतंगवादी कैसे कर सकते हैं हलाकि उसके कुछ दिन बाद एडिटर गिल्ड ने तुरंत कंडेम किया स्ट्रोंगली और कहा क्या और कहा दिसेवरी टेस्टलेस एंड डिपलोरेबल स्टेट्मेंट मेट बाइद अमित मालविया अब इन तमाम चीजों को देखते हुए इन तमाम करमकांड को देखते हु और उनमें इन्हों ने ये दावा किया कि जो स्राहिनबाग में प्रोटेस्ट हो रहा है कॉंग्रस एस्पोंसर्ड है और वहां पे जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसे प्रतिक दिन 500 रुपे पैसा दिया जा रहा है उसमें इस स्टेटमेंट में इस दावे में कितन कि बॉखलाई हुई है और यहां एक डिस्पैरेट एटम्ट है बीजेपी के दोबारा इस मास्ट सिविल मुमेट को डिलेजटमाइज करने का हला कि जब से संसर्ध होने पास हुआ है तो भार्ट जनतापाटी बॉखलाई हुई है कि पुरदेश में किस तरह से नॉर्मल दिखाने के लिए और यहां साबित करने के लिए कि कहीं भी कुछ नहीं हो रहा है बहुत सारे स्टेप्स लिए हैं और इस मास्ट सिविल मुमेंट को डिलेजटमाइज करने के लिए कुछ कदम लिए है आए उन कदम को एक एक करके हम लोग जानने की कोशिश करते हैं और इन कड़ी में पहला कदम है कि इंटरनेट सस्पेंशन देश के साथ साथ पुरे दुनिया ने भी ये विटनेस किया कि किस तरह से सीए के खिलाफ होरे इब्रूत प्रदोसन को दबाने के लिए इंटरनेट जैसे सस्पेंशन का हथकंडे को अपनाया गया चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो या असाम हो या उत्तर प्रदेश हो यहां तेकि नैशनल कैपिटल देली में भी इंटरनेट सर्विस को डियक्टिवेट करना पड़ा सरकार को ताकि लोगों का कॉम्निकेशन को ब्रोग कर दिया जाए लोग किसी भी तरह का इंफोर्मेश और इस मेंटर में सरकार ने बहुत इंफोर्मेशन फैलाई कि जब लोगों को पता ही नहीं है कि CAA है क्या तो लोग विरोध प्रदेशन क्यों कर रहे हैं और अनफॉर्चनेटली सो कोल्ड मैनिस्ट्री मेडिया ने भी इसे बहुत हाइलेट किया और यह दिखाने की कोशि किया गया कि विपच्छी इन लोगों को गुमराइख रहे हैं । सरकार के तरप से और जो तिसरा कदम रहा वो रहा वाइलेंस सरकार ने कहा कि torch क्यों किया रहा है अगर आप किसी बी तरीके से अगर विलोध प्रदेशन करना सक्षिय का तो किजी लेकिनर आप गिमोट्ड कंट्री में किसी भी तरह का वाईलेंस बिल्कुल डिप्लोरेबल रसी नहीं लेकिन इसके इतर सवाल यह है कि सिर्फ बिजयपी रूर्ड एस्टेट में ही वाईलेंस क्यों क्या यह सुन्योजित वाईलेंस है और इन तमाम सवालों का जवाब कुछ दिन पहले बिजेपी के वेस्ट बेंगॉल के चिफ दिलिप खोष ने ले लियाँ उन्होंने कहा कि किस तरह से हमारे सरकार ने हमारे सरकार ने जो CAA और NRC की खिलाफे दोध प्रजशन कर रहे थे उसको किस तरह से सरकार कुटों के तरह से पीटा और कुटों के करना जैसा कि पुरोडेश ने मिटनेस किया कि किस तरह से भारती जंदा पार्फी ने पुलीस का इसतेमाल किया है इस मास मोमेंट को डिलीजट वायास करने के लिए पुलिस फोर्स का इस्तेमाल किया है गोलियां आई है असाम में तीन से चार लोग मारे गए पुलीस फाइरिंग में जो लोग सी एक खिलाफ विरोध प्रजशन कर रहे थे उत्तर प्रजश में इसलामिया में Central University में बिना अनुमती की पुलिस घुष्टी है और क्रेकड़ून करती है लाइबरीडी को तोड़ फोर देती है और यहां पर आसू के गेस छोड़ती है और लाठियां बरसाती है गोरियां चलाती है और जिसमें से बहुत सारे स्टूडेंट्स घायल होगे और जिनमें से एक स्टूडेंट ने अपने आँखें गवा दी तो इन तमाम चीजों को अगर एक एस्पेक्ट में देखें तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से भार्टी जंतरपाटी ने पुलिस फोर्स का ब्रुट इस्तेमाल किया है इस मास मु सब्सक्राइब को अपना रही है आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद